धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। कोर्ट संबंधित खबरों का ताज़ा बुलेटिन लेकर एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हो गया हूं। आज के बुलेटिन में 10 अहम खबरें जिनसे आपको रूबरू कराने जा रहा हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले छोटी सी एक अपील है, अगर आप लोगों को लगता है कि स्वतंत्र पत्रकारिता के क्षेत्र में यानी कि आज़ाद सहाफत के मैदान में धाकड़ खबर अपनी ज़रा सी भी भूमिका यानी कि रोल अदा कर रहा है तो आप लोग हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं। तरीका है डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके फ़ोन पे, Paytm के जरिए आप लोग हमारी आर्थिक मदद कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग किसी कारपोरेट या राजनीतिक पार्टी की फंडिंग से तो चलते हैं नहीं। अब चलते हैं पहली खबर की तरफ। पहली खबर अर्नब गोस्वामी से जुड़ी हुई आ रही है और इस खबर पे आपको खास तरीके से फोकस करना चाहिए। हालांकि बहुत सारे जो चैनल हैं वो इस खबर को गायब कर देंगे, ये अलग बात है कि अर्नब गोस्वामी आज इस खबर से ज़्यादा खुश होंगे और चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के अपने स्टूडियो से सबको ये खबर बताने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उनके हक में एक फैसला दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ऐसे लोगों को अधिक संरक्षण दिए जाने की ज़रूरत है। जी हाँ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है अर्नब गोस्वामी टाइप के लोगों को ज़्यादा संरक्षण दिए जाने की ज़रूरत है, क्योंकि लोग इनको गंभीर तौर पर निशाना बना रहे हैं, जानबूझ के इनको निशाना बना रहे हैं। किस मामले में कहा है वो थोड़ा सा जान लीजिए। पालघर मामले को लेकर जो टीका टिप्पणियां की थी अर्नब गोस्वामी ने और उसके बाद बांद्रा रेलवे स्टेशन के बाहर जमा भीड़ को लेकर जो टीका टिप्पणियां की थी अर्नब गोस्वामी ने, उसको लेकर अर्नब गोस्वामी के खिलाफ जो एफआईआर दर्ज थी उन पर जांच करने से बॉम्बे हाई कोर्ट ने रोक लगा दी थी। बॉम्बे हाई कोर्ट के उसी फैसले को रद्द कराने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी महाराष्ट्र सरकार, लेकिन महाराष्ट्र सरकार को यहां से झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट ने बॉम्बे हाई कोर्ट द्वारा लगाई गई जांच की रोक को हटाने से साफ इनकार कर दिया और कहा कि ऐसे लोगों को अधिक संरक्षण दिए जाने की ज़रूरत है। ऐसा इसलिए कहा क्योंकि अभिषेक मनु सिंघवी जो महाराष्ट्र सरकार का पक्ष रख रहे थे, उन्होंने कहा कि ऐसा मैसेज नहीं जाना चाहिए कि कोई कानून से ऊपर है। उस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ऐसा कोई मैसेज नहीं जाएगा, लेकिन जिस तरीके से आजकल एक माहौल बन गया है, ऐसे लोगों को जो है टारगेट किया जा रहा है, निशाना बनाया जा रहा है, तो ऐसे लोगों को अधिक संरक्षण यानी कि खास संरक्षण दिए जाने की भी ज़रूरत है। हरीश साल्वे ने पक्ष रखते हुए अर्नब गोस्वामी का, भाई छोटा मोटा वकील थोड़ी खड़ा हुआ है अर्नब गोस्वामी के लिए, पूरी सरकार खड़ी है, बड़े बड़े वकील खड़े हैं। तो हरीश साल्वे ने कहा कि साहब ये एक नया ट्रेंड बन गया है कि एक मामले को लेकर कई कई राज्यों में एफआईआर दर्ज करा दी जाती है और ये परेशान करने का नया तरीका है, जिस पर सीजेआई यानी कि chief justice of India S A Bobde, D Y Chandrachud और उनके साथ जो है एल नागेश्वर राव की बेंच ने इस बात को माना कि हाँ, आजकल कुछ ऐसा ट्रेंड चल गया है और ऐसे में ऐसे लोगों को अधिक संरक्षण दिए जाने की काफ़ी ज़रूरत है। तो इस फैसले को अर्नब गोस्वामी अपने हक में बताएंगे, महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ बताएंगे। लेकिन अगर कोर्ट ने ये बात कही है तो क्या कोर्ट ने सभी पत्रकारों को या ऐसे उनके खिलाफ दर्ज हो रहे मामलों को देखते हुए एक ठोस टिप्पणी की है या अर्नब गोस्वामी के लिए टिप्पणी की है, यह आने वाले टाइम में क्लियर हो पाएगा। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने नहीं सुनी कोई दलील, बंद होगी माल्या की शराब कंपनी। जी हां, जो पैसा लेके भाग गए हैं इस देश से, भोंपू मीडिया उनको भगोड़ा बताता है, हम भी उन्हें भगोड़ा ही कह सकते हैं। जी हाँ, नाम है उनका विजय माल्या। लेकिन ये कोई नहीं कहता है भाई वो किससे मिलके भागा, क्यों कर भागा, इस पर भी तो कोई बात करो। भाग गया जी, बस भगोड़ा भाग गया। अब भगोड़ा क्या हवा में उड़ के भाग गया, मक्खी मच्छर रह गया कि यहाँ से उड़ा कहीं और चला गया, यहीं से ब्रीफ केस भर भर के एयरपोर्ट से गया, कैसे उसे जाने दिया, उस पर कोई बात नहीं करता है। खैर, उनकी कंपनी है किंगफिशर एयरलाइंस, उस पर पैसा बकाया है और उसकी एक पेरेंट कंपनी है, उसका भी नाम मैं आपको बता देता हूँ, यूनाइटेड बिवरेज जो होल्डिंग्स के नाम से, होल्डिंग्स लिमिटेड के नाम से एक कंपनी है जो शराब बनाने का काम करती है। इस कंपनी को हाई कोर्ट ने जो है वो बंद करने का आदेश दे दिया और कहा है कि इससे जो है लोन की, जो बैंकों का बकाया कर्जा है उसकी वसूली की जाए। उसी फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई थी, हाई कर्नाटक हाई कोर्ट का फैसला है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कोई दलील सुनने से इनकार कर दिया और उस पिटीशन को खारिज कर दिया। यानी कि अब शराब माफिया विजय माल्या की ये शराब कंपनी बंद होने जा रही है। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। तमिलनाडु के मेडिकल कॉलेजेस में ओबीसी को 50% आरक्षण देने से सुप्रीम कोर्ट ने साफ इनकार कर दिया है। बता दें आपको, मद्रास हाई कोर्ट ने 50% आरक्षण दिए जाने पर रोक लगा दी थी, जिसके खिलाफ तमिलनाडु की सरकार सुप्रीम कोर्ट पहुंची थी, लेकिन तमिलनाडु की सरकार को सुप्रीम कोर्ट से भी कोई राहत नहीं मिली थी। सब आ, ये तमिलनाडु की सरकार चाहती थी कि वो नीट के जरिए होने वाले एग्ज़ाम के बाद कॉलेजेस में पढ़ने वाले बच्चों को, जो ओबीसी बच्चे हैं, उसमें उनको पचास फीसद रिजर्वेशन दिया जाए, लेकिन पहले हाई कोर्ट और अब सुप्रीम कोर्ट ने भी उसके इस फैसले पर रोक लगा दी। चाइल्ड पोर्न को रोकने के लिए ठोस कदम उठाएं social media platform. Delhi high court के जस्टिस उन जो हैं, जिनका नाम है विभू बाखरू, उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को, फेसबुक को, गूगल को ये आदेश जारी किया है। चाइल्ड पोर्न, बच्चों से जुड़े हुए जो मामले हैं, जो पोर्नोग्राफी वहाँ पे चल रही है, आप यूट्यूब पे लिख दीजिए एक वर्ड, आपको पता चल जाएगा। मामी के साथ, भाभी के साथ, ताई के साथ, इसकी बहन के साथ, उसकी बहन के, पता नहीं यूट्यूब हम लोग खबर डालते हैं, अगर उसमें हम कहीं लिख देते हैं ना कि फला की हत्या, फला का मर्डर, फला का बलात्कार, तो पता है उस पर हमें कम्युनिटी गाइडलाइंस के तहत नोटिस भेज देता है यूट्यूब। लेकिन जब हम सर्च करते हैं कि यूट्यूब पे इतना गंद पड़ा हुआ है, गूगल पे इतना गंद पड़ा हुआ है, उसको यूट्यूब गूगल क्यों नहीं हटाते हैं? तो सोचिएगा उस बारे में भी कभी। या जिस तरीके के आप खबरें देखते होंगे, बीच बीच में वो ऐड आते हैं भद्दे से, जो पहले टिकटॉक पे आते थे, अब वो दूसरा एक प्लेटफॉर्म आ गया उस पर आते हैं, उससे के भद्दे महिलाओं के अश्लील तरीके के वो एडवर्टीज़मेंट होते हैं, उन पर क्यों नहीं रोक लगाता? सोचिएगा कभी। खैर, एक महिला है, पिटिशनर हैं, वो वो पहुंची कोर्ट में, हाई कोर्ट के सामने। उन्होंने कहा जिस वक्त मैं स्कूल में पढ़ा करती थी उस वक्त मेरे एक साथी से मेरी दोस्ती थी, बाद में उससे जो है कट्टी हो गई। कट्टी हो जाने के बाद ये जब विदेश चली गई तो तब भी वो इनका पीछा करता रहा। जब ये उससे दूर जाने की कोशिश करने लगी, इन्होंने उसको डांटा डपटा, तो उसने उस ज़माने की जो अंतरंग कुछ तस्वीरें थी उसको सोशल मीडिया पे डाल दिया। उसी पर रोक लगाने के लिए ये हाई कोर्ट पहुंचे और उन्होंने कहा रोक लगनी चाहिए और ये समस्या सिर्फ उनकी नहीं है, ये तमाम जगह की समस्या है, उस पर रोक लगाई जानी चाहिए। तो इस पर कोर्ट ने भी मामले को गंभीरता से लिया और गूगल को और यूट्यूब को तमाम जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उनको नोटिस जारी कर दिया। तो Facebook की ओर से पक्ष रखते हुए देश के पूर्व अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट मुकुल रोहतगी ने कहा, साहब Facebook तो पहले से ही ये सब काम कर रहा है, जिसको लेकर उसने national centre for missing and नाम की एक संस्था है उसके साथ मिलकर आ, काम शुरू कर रखा है और वो ये ऐसे सारे कंटेंट पर नज़र रखता है और उनको हटाने के लिए उसने रिपोर्ट वाला ऑप्शन भी दे रखा है। इस तरीके की बातें कोर्ट के सामने कही, लेकिन कोर्ट ने कहा कि इन सब चीज़ों पर रोक लगनी चाहिए। होना तो ये चाहिए कि सख्ती से इन चीज़ों पर काम होना चाहिए और जो गंद फैलाते हैं और आके थूक के चले जाते हैं। देखिए, बलात्कार दो तरीके का, एक लोग जो सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, एक लोग वो जिस्मानी तौर पे जो महिलाओं का करते हैं। इस पर कड़े कानून बनने चाहिए। मोबाइल हाथ में है तो कुछ भी लिखने और डालने की उसके पास इजाज़त नहीं होनी चाहिए। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। हाथरस मामले में सुप्रीम कोर्ट का वो फैसला आखिर आज आ गया जिसका इंतजार 15 अक्टूबर से किया जा रहा था। बता दें 15 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई कंप्लीट करने के बाद फैसले को सुरक्षित रख लिया। तीन चीजें महत्वपूर्ण हैं, एक एक कर आपके सामने बता देता हूं। यूपी से बाहर मुकदमे का ट्रायल अभी नहीं चलाया जाएगा। जांच पूरी होने के बाद अगर एक ऐसी कोई स्थिति उभरती है तो उस पर गौर किया जाएगा। ये एक पहली लाइन सुप्रीम कोर्ट की है। दूसरे, हाई कोर्ट जो है उसके निर्देशन में सीबीआई की जांच होगी, यानी कि सीबीआई अपनी जांच रिपोर्ट जो है वो हाई कोर्ट के समक्ष रखेगा, बताएगा भाई मैंने ऐसे ऐसे अब तक कर लिया, जो भी उसकी स्टेटस रिपोर्ट होगी। तीसरे, पीड़ित परिवार हो या गवाह हो, उनको सुरक्षा देने का जिम्मा भी हाई कोर्ट के जिम्मे डाल दिया गया है। वो तय करेगा कि इनको सुरक्षा किस तरीके से दी जाए। कुल मिलाकर ये हैं आज के आ, सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के तीन अहम बिंदु। अब अगली खबर का रुख कर लेते हैं।
केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं वो, उनके खिलाफ उत्तराखंड हाईकोर्ट ने अवमानना का नोटिस जारी कर रखा है। उससे बचने के लिए वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उनको राहत दे दी है। उनको राहत दिए जाने के बाद बहुत सारे और पूर्व मुख्यमंत्रियों को राहत मिल गई है। बता दें आपको, हमारे देश के वर्तमान शिक्षा मंत्री हैं रमेश पोखरियाल निशंक, वो उत्तराखंड के सीएम भी रह चुके हैं। सीएम रहते हुए जो घर उन्हें मिला था वो उसको आज तक खाली नहीं कर रहे हैं। बताओ, केंद्र में मंत्री बने बैठे हैं, मुख्यमंत्री का घर खाली नहीं कर रहे हैं। क्यों भाई, दिल्ली में घर नहीं मिल रहा रहने को? नहीं, वहाँ भी चाहे यहाँ भी चाहे, दस जगह घेर के रखेंगे जी, तो वो घर खाली नहीं कर रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट का ही आदेश है कि परमानेंट कोई भी सीएम अब जो है मिले हुए अपने आवास में, अपने बंगले में नहीं रह सकता है। ये मामला उत्तराखंड हाईकोर्ट पहुंचा और उसमें कहा गया कि पूर्व सीएम है साहब, इन्होंने बंगलो खाली नहीं किए, जिसके बाद हाईकोर्ट ने एक आदेश सुना दिया कि भाई ठीक है, मत खाली करो, बाजार भाव से भाड़ा देना शुरू कर दो, यानी कि किराया देना शुरू कर दो। तो ये किराया भी नहीं दे रहे हैं, तो कोर्ट ने इनके खिलाफ अवमानना का नोटिस जारी कर दिया। जैसे मैंने अभी दो तीन दिन पहले आपको खबर बताई थी कि जो महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी, वो भी सीएम रह चुके हैं उत्तराखंड के, उनके खिलाफ भी अवमानना का नोटिस जारी हो। इसी तरीके से केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक के खिलाफ भी अवमानना का नोटिस जारी हो चुका था। अब वो इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे तो सुप्रीम कोर्ट ने उनके खिलाफ अवमानना का केस चलाने पर फिलहाल अभी रोक लगा दी है। साथ ही इसमें प्रदेश सरकार को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है। देखेंगे वो इसमें क्या जवाब लेके आते हैं और अगली सुनवाई में क्या होता है। पर फिलहाल इनको राहत मिली और इनको राहत मिली है तो राहत मिल गई भगत सिंह कोश्यारी को, और उन समय जितने भी पूर्व मुख्यमंत्री हैं जो बंगलों कब्जाए बैठे हैं उनको भी राहत मिल गई है। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। यूपी में निर्दोष लोगों के खिलाफ हो रहा है गो हत्या कानून का दुरुपयोग, ये हम नहीं कह रहे हैं, ये हाईकोर्ट का कहना है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस सिद्धार्थ ने साफ कहा रहमुद्दीन को जमानत देते हुए कि ऐसा लगता है कि उत्तर प्रदेश में गो हत्या अधिनियम जो है उसका दुरुपयोग किया जा रहा है और लोगों को फर्जी तरीके से फंसा कर जेल में डाला जा रहा है। कई मामलों में देखने को मिल रहा है कि ये पुष्टि भी नहीं हो पाती कि ये गोश्त जो है, मांस जो है वो गाय का है, बावजूद उसके उनके खिलाफ गो हत्या का केस दर्ज करके उनको जेल में डाल दिया जाता है और बहुत से मामलों में तो वो मांस फॉरेंसिक लैब के लिए जांच के लिए भी नहीं भेजा जाता है। ये टिप्पणी सिद्धार्थ, जस्टिस सिद्धार्थ ने की है और रहमुद्दीन को जमानत दी है। देखेंगे इस टिप्पणी का कुछ असर सरकार पे होता है क्या। इस खबर को विस्तृत रूप से आज मैंने सुबह आपके सामने रखा, लेकिन कोर्ट बुलेटिन का मामला था इसलिए आपको इससे रूबरू करा रहा हूं। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। गाजीपुर में हॉस्पिटल ढहाने का जो मामला है वो पहुंच गया है हाई कोर्ट, और हाई कोर्ट ने हॉस्पिटल ढहाने पर फिलहाल रोक लगा दी है। लेकिन जब तक रोक लगाने का आदेश होता, मुख्तार अंसारी के करीबी बताकर, मुख्तार अंसारी के करीबी का बताकर इस हॉस्पिटल को ढा दिया गया। तीन दिनों तक लगातार 26 घंटे तक यहाँ बुलडोजर चला, लेकिन सोमवार को दशहरे के दिन हाई कोर्ट ने एक आदेश जारी किया जिसके तहत फिलहाल हॉस्पिटल को ढाने पर रोक लगा दी है। क्या है मामला, थोड़ा सा समझ लेते हैं। Shan Hussain institute of nursing and paramilitary college, paramedical college and hospital जो है वो वहाँ बना हुआ है। उसको बताया जा रहा है कि वो अवैध रूप से बनाया गया है और उसको ढाने का काम चल रहा है। उस मामले को लेकर हाई कोर्ट में चुनौती दी गई थी। जस्टिस नाहिद आरा मुनीश और उनके अलावा विवेक वर्मा की बेंच ने आदेश दिया कि फौरी तौर पर हॉस्पिटल को ढाने पर रोक लगा लगाई जाती है, क्योंकि पिटिशनर का कहना था कि उसका मामला पहले से विचाराधीन है अदालत में, जो ज़िला अदालत है वहाँ की, और उसके पास अपील में जाने का भी मौका है, बावजूद उसके उसके हॉस्पिटल को ढाया जा रहा है। तो तीन दिन तक ढा दिया गया, अब आदेश आया है, देखेंगे अब इस आदेश के क्या माने बाकी रह जाते हैं। लेकिन ढहाने का जो वक्त है वो थोड़ा सा सोचेगा, क्योंकि इन्हें पता था दशहरा है, रामनवमी है, सैटरडे संडे का दिन है, तो ये लग गए, अदालत से आदेश ला नहीं पाएगा। एक ट्रेंड होता है, जो सरकारी मशीनरी में लोग होते हैं, दबंग टाइप के लोग होते हैं, गुंडे टाइप के लोग होते हैं, जब वो किसी चीज़ पे कब्जा करते हैं उसे तोड़ते हैं, तो उन्हें पता होता है एकदम ऑर्डर तो ले नहीं पाएगा, ऑर्डर लाने में दो तीन दिन लगे, दो तीन दिन में तो हम उखाड़ के फेंक देंगे। यही कुछ इस मामले में होता हुआ दिखाई दिया है। लेकिन अब हाई कोर्ट के आदेश के बाद देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या होता है। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। एनआरसी का मामला फिर से गरमाने लगा है। एक पिटिशनर ने और ऐलान कर दिया है कि वो इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। इससे पहले कल परसों की खबरें में हमने आपको बताया था कि इस मामले को लेकर जमीयत उलमा हिंद पहले ही सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी है। मामला क्या है थोड़ा सा पहले वो जान लीजिए। हितेश देव शर्मा हैं जो एनआरसी के कोऑर्डिनेटर हैं, उन्होंने एक आदेश जारी कर दिया कि जो फाइनल ड्राफ्ट है उसमें जो लोग शामिल हो गए हैं, घुसपैठिए हैं, विदेशी हैं, डी वोटर हैं या वोटर नहीं, उनके नाम हटा दिए जाए। तो इस तरीके से क्या होगा कि नए तरीके से एनआरसी फिर शुरू हो गई। तो उसी को कहा गया है कि एनआरसी दोबारा शुरू करने का अधिकार कोऑर्डिनेटर के पास नहीं है, क्योंकि कोऑर्डिनेटर को कोऑर्डिनेटर बनाने का मामला पहले से ही सुप्रीम कोर्ट में विचाराधीन है। तो उनको लेकर पहले जमीयत उलमा हिंद पहुंची है और अब एक संस्था जो इस पूरे मामले से लंबे अरसे तक जुड़ी रही है, all India Assam minority student union, वो भी अब पहुंचने वाली है सुप्रीम कोर्ट। उसने कहा है कि उनके पास अधिकार नहीं है, वो ऐसा नहीं कर सकते। अगर वो ऐसा करते हैं तो एनआरसी की जो पूरी प्रक्रिया है पिछले तीस पैंतीस साल से जो चल रही थी, मांग हो रही थी सुप्रीम कोर्ट के आदेश पे, जो फाइनल होकर पिछले साल आई, वो सब धरी रह जाएगी और फिर से एक नई एनआरसी का सिलसिला असम में शुरू हो जाएगा। अगली खबर का रुख कर लेते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण खबर है और मैं अगर ये कहूँ कि आज के बुलेटिन की सबसे अहम खबर है तो उस पर गौर कीजिएगा। faizan Khan को हाईकोर्ट ने ज़मानत क्या दी, उसके खिलाफ Delhi police सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है और कह रही है साहब हाईकोर्ट ने जो ज़मानत दी है उसको रद्द कर दी जाए। बता दें आपको